नमस्कार, Jantantra tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कोमल गंगवार। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे तो किसानों का आंदोलन समाप्त होते ही सभी किसानों की सहानुभूति लेने की कोशिश में है। ऐसे में पंजाब की कांग्रेस सरकार लगातार किसानों के मुद्दे पर केंद्र पर हमलावर रही है। अब ऐसे में मुद्दा समाप्त होने के बाद चुनावी मौसम में उसे झटका लगा है। इसीलिए सीएम चन्नी ने रूपनगर में जनसभा में बड़ा ऐलान किया है। सीएम चन्नी ने किसानों का पूरा कर्जा माफ करने का ऐलान किया है और सीएम चन्नी बोले हैं कि पंजाब के सभी किसानों को पूरा कर्जा माफ करने की दिशा में सरकार आगे बढ़ रही है। ऐसे में इस संबंध में पीएम मोदी को पत्र भी लिखा गया है।
ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਕਿਸਾਨ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਏ ਸੀ, 18 ਮੰਗਾਂ ਉਹਨਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਸੀ। ਮੈਜੋਰਟੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰ ਲਈਆਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਹੋ ਰਹੇ, ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨ ਲਈਆਂ ਗਈਆਂ।
ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫੀ ਦੀ ਇੱਕ ਮੰਗ ਹੈ।
ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਟੋਟਲ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ। 2 ਲੱਖ ਤੱਕ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਅਸੀਂ ਮਾਫ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਹੋਵੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਚਿੱਠੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਪਾਲਿਸੀ ਬਣਾਵੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਮਾਫ ਹੋ ਸਕੇ। ਇਸ ਬਾਰੇ 'ਚ ਮੈਂ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਾਂਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਕਰਜ਼ਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਖੇਤ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦਾ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਹ ਮਾਫ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਜੁਆਇੰਟ ਪਾਲਿਸੀ ਆਏਗੀ।
जहां एक और देश में कोरोना का नया वेरिएंट पैर पसार रहा है, वहीं दूसरी ओर हरियाणा में कोरोना के खिलाफ मजबूती से जंग जारी है। आपको बता दें कि प्रदेश में वैक्सीनेशन डोज लगाने का आंकड़ा 3 करोड़ के पार पहुंच गया है, जिसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने ट्वीट कर दी है। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट कर लिखा है, मनोहर सरकार कर रहे कोविड-19 पर निरंतर प्रहार। प्रदेश में वैक्सीनेशन का आंकड़ा पहुंचा 3 करोड़ के पार। और अब आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि हरियाणा में वैक्सीनेशन के क्या हाल हैं। प्रदेश में अब तक कुल 3,70,000 वैक्सीन डोज लगे। 92% लगवा चुके वैक्सीन की पहली डोज। 54% लोगों ने ली वैक्सीन की दूसरी डोज। 18 से 44 आयु वर्ग में 1,87,33,684 लोग वैक्सीनेटेड। 45 से 60 वर्ष वर्ग में 66,26,625 लोगों ने लगवाई वैक्सीन। सबसे ज्यादा गुरुग्राम में लगे 40 लाख टीके।
फरीदाबाद में दी गई 28,43,000 लोगों को डोज। करनाल में 17 लाख लोग वैक्सीनेटेड। अंबाला और सोनीपत में 16-16 लाख लोगों को लगा टीका। हिसार में 15 लाख लोगों को लगी वैक्सीन। पानीपत, यमुनानगर में 13-13 लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीनेट। सिरसा और भिवानी में भी 13-13 लाख को लगी डोज। पंचकुला में 8,20,000 को लगी वैक्सीन। फतेहाबाद में 8,64,000 लोगों को लगे टीके। और हरियाणा में कुरुक्षेत्र में गीता ज्ञान संस्थान में युवा चेतना कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और मुख्यमंत्री मनोहर लाल पहुंचे। वहीं इस मौके पर सीएम ने जियो गीता सभागार का उद्घाटन किया। युवा सम्मेलन में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला और मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि गीता का संदेश समस्त मानवता के लिए आज भी प्रासंगिक है। वहीं कुरुक्षेत्र में चल रहे अंतर्राष्ट्रीय गीता जयंती समारोह की कड़ी में गीता ज्ञान संस्थानम में आयोजित हुए युवा सम्मेलन में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला बोले, कुरुक्षेत्र की धरती पूरे विश्व को जीवन जीने की राह दिखाती है। वहीं मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि आज के समाज में गीता के महत्व को रेखांकित किया।
हमारी वही धरती है जहां हम धर्म संस्कृति पर विश्वास करते हैं। धर्म किसी का भी हो, हर धर्म सत्य पर मार्ग पर चलाने की राह दिखाता है। हर धर्म नैतिकता के मार्ग पर दिखाने की राह दिखाता है। हर धर्म जीवन जीने की राह दिखाता है। इसीलिए भगवत गीता का ज्ञान आज सभी धर्म में, सभी वर्ग में, सभी क्षेत्रों के अंदर लोगों को जीवन जीने की।
और 380 दिन पहले 26 नवंबर 2020 को लाठी डंडे खाकर किसान दिल्ली पहुंचे थे। आज वो जीत का जश्न मनाते हुए घर वापसी कर रहे हैं। आपको बता दें कि किसान ढोल नगाड़ों संग नाचते गाते वापसी कर रहे हैं। वहीं स्थानीय लोग भी किसानों पर फूल बरसाकर स्वागत करते नजर आए थे। पहली तस्वीर आपको दिखाएंगे जो सिंघू बॉर्डर से है। कुल 4 तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे जहां किसानों की खुशी आपको दिखाएंगे।
पहली तस्वीर सिंघू बॉर्डर की है, जहां आप देख सकते हैं लोग भांगड़ा करते हुए नजर आ रहे हैं, खुशी इनकी नजर आ रही है। सिंघू बॉर्डर से श्री दरबार साहिब के लिए रवाना हुआ ये जत्था। दूसरी तस्वीर आपको हरियाणा के सिरसा से दिखा रहे हैं, जहां किसानों के जत्था पहुंचा है और जोरदार इनका स्वागत किया जा रहा है। तीसरी तस्वीर आपको जींद से दिखा रहे हैं, जहां किसानों पर फूल बरसाकर उनका स्वागत किया जा रहा है और साथ ही लंगर पानी की व्यवस्था भी। चौथी तस्वीर आपको यमुनानगर की दिखा रहे हैं, जहां किसान झूमते हुए नजर आ रहे हैं। चारों ही तस्वीर से आप समझ सकते हैं किसानों में कितनी खुशी है। और करनाल के बस्ताड़ा टोल प्लाजा पर किसानों में जोश देखते ही बन रहा है। टोल प्लाजा पर लगातार ट्रैक्टर ट्रॉलियां सिंघू बॉर्डर से अपने घर की तरफ वापस जा रही है। किसानों के लिए लंगर की व्यवस्था की है। किसानों में जहां खुशी देखने को मिल रही है, वहीं किसानों को इस बात का गम भी है कि उनके कई साथियों ने जान भी गंवाई। किसानों का कहना है कि वो अपनी जीत हासिल करके वापस जा रहे हैं।
ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਆ ਗਈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨੂੰ ਝੁਕਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਵਰ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਸੀ ਸਾਰੇ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ। ਉਹ ਮੋਦੀ ਸਮਝਦਾ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਰਾਬਰ ਦੀ ਟੱਕਰ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸਾਬਤ।
ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੀ ਕੜੀ ਦੇ ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰ ਨੂੰ ਚੱਲੇ ਆ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਆਈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਕੋਟਾਨ ਕੋਟ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲਾਇਆ ਹੈ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਤੋਂ ਵੱਖ ਸੀਗੇ ਇਹ, ਤੇ ਹੁਣ ਜਿੱਤ ਕੇ ਚੱਲੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਰੇਕ ਪਿੰਡ 'ਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਹੈ ਜੀ।
ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ। ਸਮੁੱਚੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬੜਾ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਤੇ ਬੜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਹੋਈ ਆ। ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਜਿੱਤ ਦੇ ਜਕਾਰਿਆਂ 'ਚ ਐਨ ਜਕਾਰੇ ਛੱਡਦੇ ਆ, ਉਹ ਮੋਦੀਆ ਜਿੱਤ ਗਏ ਓਏ! ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹੰਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਉਹ ਨਿਭੀ ਆ, ਤੇ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ ਸਰਕਾਰ ਦਾ। ਹਾਂ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ, ਸਮੁੱਚੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਹੁਤ ਕਿਰਪਾ, ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ।
ਸਾਡੇ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਬੂਰ ਪਿਆ ਹੈਗਾ। ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੜਾ ਲੜਾਈ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਪਾਵਰ ਇੰਨੀ ਹੈ। ਗੌਰਮੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ ਇਹ।
हरियाणा के कैथल में बीजेपी के जिला स्तरीय 2 दिवसीय प्रशिक्षण वर्ग और जिला कार्य समिति का आगाज किया गया। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में महिला एवं बाल विकास मंत्री कमलेश ढांडा मुख्य अतिथि के रूप पर पहुंचे। यहां पर साथ ही उन्होंने दीप प्रज्वलन कर प्रशिक्षण वर्ग का शुभारंभ किया और वहीं कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने बीजेपी सरकार की 7 साल की उपलब्धियां भी गिनवाई।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app, available on Google Play and App Store. Download it now.